अगर आप Amazon इंडिया पर सेल करते हैं, और आप ये सोचते हैं कि Amazon पे आपको अच्छी सेल्स मिल रही है, आपकी प्रोग्रेस पी अच्छी है, और आगे चलके Amazon पे ही आपको सेल करना, आपको बाकी marketplaces पे ध्यान नहीं देना है, आपको अपनी website नहीं बनानी है, तो आप कुछ दिन बात आप बहुत बड़े नुकसान में जा सकते हैं ये कैसे हो रहा है और कैसे ये आपके साथ भी हो सकता है चलिए इस वीडियो में जानते हैं और आपको बताते हैं Amazon की वो कुछ हकीकत जिसको जानने के बात आप Amazon के साथ दूसरे e-commerce platform के बारे में भी सोचेंगे और कहीं न कहीं आप अपने brand के बारे में भी सोचेंगे तो चलिए आगे बढ़ते हैं like, share, subscribe करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा दोस्तो Amazon इंडिया में लगातार कुछ ऐसी activities कर रहा है जिससे वो जान्स के दायरे में रहता ही रहता है आपको मालूमी होगा कि Amazon पे search engine में छेड़खानी करने का आरोप पहले ही लगाया जा चुका है जिसकी जार चल रही है और लेडी बहुत सारे cases इनके इंडिया में चल रहे हैं जाल में ही 202 करोड की penalty भी CCI ने इनके उपर import की है साथ में CIT Amazon को इंडिया में बंद करने की मांग कर रहा है क्योंकि कहीं न कहीं जो Amazon है दोस्तों इसका जो main profit है वो commission label पे नहीं होता वो item label या inventory label पे होता है मतलब Amazon अपनी तरफ से पूरी कोसिस करता है कि वो जो item जादा बिकर हैं इंडिया में वो उसकी copy करके अपने brand से खुद बेचने लगे प्योंकि उसमें उसका जादा मुनाफ़ा होता है इसलिए FDI के इतने strict rules होने के बावजूद भी ये लोग उन rules का लूचपोल निकालते हैं और इस तरीके से अपने आपको maintain कर रहे हैं इंडिया में कि अभी भी बहुत आराम से inventory label पे काम कर पा रहे हैं और जो चीजें इंडिया में ज़्यादा बिक्ती हैं उसको copy करके अपने brand में बेच पा रहे हैं Amazon पे बहुत सारे sales report करते हैं कि उनका carrier अच्छा नहीं रहा या तो उन्हें business को बंद कर दिया या तो नुकसान में जाने लगे Actually इसके पीछे का region मैं आपको बताओं Amazon लगातार आपके products पे आपकी listings पे नजर बना के रखता है और यह चीज देखता है कि आपका कौन सा product जादा बिक रहा है, किस state में बिक रहा है और किस type के customer उसको खरीद रहे हैं अब Amazon क्या करता है? धीरे धीरे उन products की copy अपने यहाँ बनवाता है और उसको उसी state में अपने brand से sale करना start कर देता है अब आपको मालूम ही है जो Amazon के brand होते हैं उनकी जो visibility है वो super होती है वो पहले page पे ही उनके products दिखाई दे जाते हैं इससे क्या होता है कि जब वो product copy करके अपनी तरफ से sale करना start करते हैं तो जो आपके products बिक रहे थे वो बिकना बंद हो जाते हैं और फिर आपका business नुकसान में जाने लगता है या तो अब आप फिर कोई unique product खोच के लाइए जो अभी तक उन्होंने copy नहीं किया है या तो फिर आप नुकसान सहने को मजबूर हो जाएए इस सारी घटनाओं के बीच Amazon अपने seller के साथ में बहुत सारे scam भी करता रहता है बहुत सारे गलत काम भी करता है मेरे नजरिये से जो मुझे लगता है अब क्यूंकि recently इन्होंने regional discovery policy को implement कर दिया जहां पे seller की listing उसी region में दिखाई देगी जहां से वो sale कर रहा है बाकी के states में वो उनकी listings को बन कर रहे है या उनकी visibility को प्रभावित कर रहे हैं साथ में इनोंने कह दिया कि अगर आपको बाकी clusters या states में जाना है तो आपको वहां का GST number लेना पड़ेगा और हमारे FBA bear house में item भेजना पड़ेगा बहुत सारी ऐसी activity ये करते हुए आ रहे हैं जिससे जो small, medium, scale seller है या जो लोग Amazon इंडिया पे अच्छा काम कर रहे थे अब उनकी भी sales डाउन होती जा रही है तो इस तरीके से Amazon इंडिया में sellers के business को hamper करता है ये मेरा अपना experience है मेरी अपनी राह है क्योंकि ये सारी चीज़े मेरे साथ भी होती रही है और ये सारे उन sellers के साथ में होती है जो ज़्यादा time तक Amazon पर sale करते रहते हैं क्योंकि बाद में क्या होता है कि Amazon उनके सारे products की copy कर लेता है और उनको खुद ही sale करने लगता है जिससे उस seller की sale है वो लगातार down होती चली जाती है बात करेंगा flip card की, miso की या patium की तो वो इन से तो better है क्योंकि वो अगर एक बार आप वहाँ पर अच्छा करने लगे और आपकी rating अच्छी है तो ज़्यादा chances है कि वो आपके साथ ये काम नहीं करता है लेकिन Amazon ये काम बहुत धडले से इंडिया में कर रहा है इसलिए जगा जगा उस पर penalty impose की जा रही है और लगातार वो जांच के दायरे में बना हुआ है तो अगर आप Amazon इंडिया पर sale करते हैं और आप सुचते आप secure हैं तो मुझे तो नहीं लगता आप secure हैं इसलिए आप Amazon के साथी साथ Flipkart, Me, Soya जितने marketplace हैं उनको try करें और कोसिस करें कि आप अपनी website बनाएं और अपने products को अपनी website पे list करें और धीरे धीर उन पे ads चलाएं और अपनी brand value को बढ़ा के वो सारे customers आप अपनी website पे ले आएं जिससे वो हमेशा आपके साथ जुड़े रहें क्योंकि इनका कोई भरोसा नहीं है तो इस तरीके से अगर आप अपनी e-commerce business policy को maintain करेंगे तब ही आप इस marketplace में sustain कर पाएंगे otherwise आपकर आप Amazon के भरोसे बैठ जाएंगे तो फिर आप बहुत नुकसान में जा सकते हैं इसलिए Amazon के साथ आप बाकी चीजों को भी सोचिए और अपने brand के value को बनाने के लिए भी आप try करें कोसिस करें कि कैसे आपकी brand value इंडिया में बन पाएं तो इस वीडियो में इतना ही उमीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी तो like and share करिएगा चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe जरूर कर लें कोकि आपको यहाँ पर इस तरीके की वीडियो मिलती रहती हैं thank you so much